28 और 29 फरवरी यानी दो दिवसीय दौरे पर बंगाल पहुंच रहे हैं केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah. जी हां, कुछ इसी तरह की खबर सामने आ रही है। लोकसभा चुनाव को लेकर क्या कुछ तैयारी यहां की बंगाल बीजेपी कर रही है, इन सभी चीजों का जायजा लेने के लिए खुद Amit shah पहुंच रहे हैं। कहा जा रहा है कि 28 फरवरी की रात को केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah यहां पहुंचेंगे और इसके बाद यानी 29 फरवरी को वो बैठक भी करेंगे, साथ ही जनसभा को संबोधित कर सकते हैं। हालांकि ये स्पष्ट नहीं है, उनके आने की संभावना जताई जा रही है। यहाँ हम आपको याद दिला दें कि पिछले महीने यानी कि जनवरी के अंतिम माह में ही हमने देखा था कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah बंगाल पहुंचने वाले थे। हालांकि उनके पहुंचने से पहले ही उनका ये कार्यक्रम रद्द कर दिया गया था। रद्द के पीछे जो वजह बताई जा रही थी वो ये कि बिहार में उस वक्त सियासी हलचल काफ़ी तेज थी। जी हाँ, बिहार की राजनीतिक, राजनीतिक जो हालात थी वो कुछ ठीक नहीं चल रहा था। यही वजह है कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah का बंगाल दौरा उस वक्त रद्द कर दिया गया था। लेकिन इसी बीच अगले महीने ही यानी कि फरवरी माह में एक बार फिर से एक बार फिर से उनके बंगाल दौरे की खबर सामने आ रही है। बहरहाल अभी तक स्पष्ट नहीं है, लेकिन जो खबरें हैं उसके मुताबिक वो बीजेपी के शीर्ष पदाधिकारियों के साथ यहां बैठक कर सकते हैं और बैठक के दौरान वो लोकसभा चुनाव के मद्देनजर क्या कुछ बंगाल बीजेपी तैयारी कर रही है, उन सभी तैयारियों का जायजा खुद लेने वाले हैं। इतना ही नहीं, उनके जाने के बाद यानी कि मार्च की शुरुआत में ही उसके एक हफ्ते के अंदर शायद pm modi भी पहुंच सकते हैं, ऐसी खबर भी सामने आ रही है। पीएम नरेंद्र मोदी खुद उत्तर बंगाल में सभा को संबोधित करने वाले हैं। कहीं ना कहीं से देखा जाए तो इन दिनों जो बंगाल के राजनीतिक हालात है वो कुछ ठीक नहीं चल रहे हैं। कभी ये घोटाला, कभी वो घोटाला, न जाने कितने घोटाले जो सामने आ रहे हैं बंगाल में। और इन सभी घोटाला मामले में बंगाल में जो ममता सरकार है उनके कई मंत्री और नेता सलाखों के पीछे भी पहुंच चुके हैं। और इसी बीच जो केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah यहाँ बंगाल पहुंच रहे हैं, जब संदेश खाली का मुद्दा भी काफी गरमाया हुआ है, काफी अहम माना जा रहा है उनका ये दौरा है। और जो पीएम नरेंद्र मोदी खुद उत्तर बंगाल भी पहुंचने वाले हैं। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर भले ही बीजेपी कमर कसती हुई नजर आ रही है, लेकिन बंगाल के हालात कुछ ठीक नहीं है। चुनावी प्रचार में भले ही वो कर ले बीजेपी, लेकिन संदेश खाली का मुद्दा, यहाँ पे घोटालों का मुद्दा काफी गरमाया हुआ है। क्या कुछ होता है, वो आते हैं, क्या कुछ चुनावी वादे करते हैं pm modi, और जो कार्यक्रमों का जायजा, तैयारियों का जो जायजा लेने के लिए खुद Amit shah पहुंच रहे हैं, क्या कुछ होता है बैठक में, जो शीर्ष पदाधिकारियों के साथ बैठक होने, क्या कुछ होता है, वो सब तो देखने वाली बात होगी। लेकिन सबकी नज़र टिकी हुई है बंगाल में, क्योंकि बंगाल में राजनीतिक हालात कुछ ठीक नहीं चल रहे हैं। इधर टीएमसी यानी कि ममता सरकार जो कि कमर कसती हुई नजर आ रही है, वहीं बीजेपी भी पीछे नहीं हट रही। हमने देखा था कि साल 2019 में जब चुनाव हुए थे, उस लोकसभा चुनाव में हमने देखा था कि बीजेपी कोई कर कोर कसर नहीं छोड़ी थी, लेकिन इस बार भी बीजेपी अपने हाथ से बंगाल जाने नहीं देना चाहती।
बयालीस लोकसभा सीटों में कम से कम पैंतीस सीटों पर कब्जा जमाने का ख्वाब देख रही है। जी हाँ, बीजेपी देख रही है। वहीं अगर हम mamata banerjee की बात करें तो सीएम mamata banerjee जो कि बार बार ये कह रही है कि वो अकेले ही काफ़ी है बीजेपी को हराने के लिए, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी भी बीजेपी भी एजेंडा सेट करती हुई नजर आ रही है। बंगाल की राजनीतिक सरगर्मी काफ़ी तेज है। जी हाँ, चाहे वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो, टीएमसी हो या फिर माकपा हो या फिर कोई भी पार्टी, हर पार्टी जो कमर कसती हुई नजर आ रही है। भले ही इंडिया गठबंधन के साथ ममता सरकार यहां पर नहीं लड़ने वाली है चुनाव, लेकिन लोकसभा चुनाव काफ़ी दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि इस साल के लोकसभा चुनाव में हम देख रहे हैं कई तरह के मुद्दे, संदेश खाली के मुद्दे, घोटाले के मुद्दे और न जाने कितने मुद्दे। बंगाल में हर एक हर एक एक मुद्दे को लेकर राजनीति यहाँ पर देखने को मिल रही है, राजनीतिक सरगर्मी यहाँ देखने को मिल रही है। और इसी बीच जो केंद्रीय गृह मंत्री amit shah बंगाल दौरे पर पहुंच रहे हैं, क्या कुछ चुनावी रणनीति तैयार करते हैं, ये तो देखने वाली बात होगी। और अगर पीएम नरेंद्र मोदी मार्च के पहले सप्ताह में बंगाल दौरे पर पहुंचते हैं तो वो उत्तर बंगाल में सभा को संबोधित कर क्या कुछ चुनावी वादे करते हैं, ये तो देखने वाली बात होगी। इसी तरह की पल पल की अपडेट के लिए बने रहिए digital khabrilal के साथ। खबरें आपकी नज़र हमारी।